Gout drugs. Gout drugs को समझने से पहले हमें देखना पड़ेगा कि gout है क्या और इसकी पैथोफिजियोलॉजी में जाना पड़ेगा। तो होता इस तरह है कि बॉडी में जो प्रोटीन मेटाबॉलिज्म है उसको जब हम प्रोटीन को तोड़ते हैं तो हमारे पास प्योरीन्स आते हैं। ये प्योरीन्स हम अगर देखें तो यहाँ पर अगर प्योरीन्स आ गए तो प्योरीन्स को हम कन्वर्ट कर सकते हैं हाइपोजैंथीन में, और ये हाइपोजैंथीन कन्वर्ट होगा ज़ैंथीन में, और ज़ैंथीन से ये होगा यूरिक एसिड में कन्वर्ट, और ये यूरिक एसिड यूरिन के ज़रिए बॉडी से बाहर निकल जाएगा। हाइपोजैंथीन से ज़ैंथीन का सफ़र और ज़ैंथीन से यूरिक एसिड का सफ़र तय करने के लिए हमें एक एंजाइम की ज़रूरत है जिसका नाम है ज़ैंथीन ऑक्सीडेज, और ये एंजाइम दो जगह पर काम कर रहा है। इसके अलावा ये यूरिक एसिड जैसे ही ट्यूब्यूल्स में आएगा या तो ये यूरिन में वापस चला जाएगा और या फिर ये बॉडी में वापस आ जाएगा, यानी कि प्लाज्मा में वापस आ जाएगा। यूरिन में जाने के अमल को ट्यूबुलर सिक्रीशन कहा जाता है, जबकि बॉडी प्लाज्मा में वापस जाने को ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन कहा जाएगा। कई लेवल्स पे हम इस पाथवे को रोकते हैं, लेकिन इसको रोकने की ज़रूरत इसलिए पेश आती है कि ये यूरिक एसिड क्रिस्टल्स फॉर्म में जमा होना शुरू हो जाता है। ये जॉइंट स्पेस में जाता है और जॉइंट स्पेस में जाकर ये क्रिस्टल्स वहाँ पर जमा होना शुरू हो जाते हैं, और वहाँ पर चूँकि ये क्रिस्टल्स बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन कॉज करते हैं, पेन होती है, इस वजह से ये बीमारी जो है इसे gout कहा जाता है। अब हम कई लेवल्स पे इसको रोक सकते हैं, यानी कि अगर हम इसे देखें कि ये जो ज़ैंथीन ऑक्सीडेज काम कर रहा था हम इसको भी रोक सकते हैं, एब्जॉर्प्शन को भी रोक सकते हैं, रीएब्जॉर्प्शन को और सिक्रीशन को भी। लेकिन इसकी ज़रूरत क्यों पेश आएगी? फॉर एग्जांपल अगर किसी को gout हो रहा है या होने वाला है या उसमें अमाउंट यूरिक एसिड की ज़्यादा है तो हम उसमें कंसीडर करेंगे कई मेडिकेशंस। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें एलोप्यूरिनोल की या फेबुक्सोस्टेट की, तो ये ज़ैंथीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर हैं। ये क्या करेंगे कि ज़ैंथीन ऑक्सीडेज को काम नहीं करने देंगे। जब ज़ैंथीन ऑक्सीडेज काम नहीं करेगा तो हाइपोज़ैंथीन ज़ैंथीन में और यूरिक एसिड में कन्वर्ट नहीं होगा। जब ये कन्वर्जन नहीं होगी तो यूरिक एसिड ज़्यादा बनेगा ही नहीं। जब ज़्यादा बनेगा नहीं तो वो जॉइंट में एक्यूमुलेट नहीं होगा और gout नहीं होगा। इसके अलावा दूसरी ड्रग्स जो हैं वो ट्यूबुलर सिक्रीशंस को रोकती हैं। अब ये प्रॉब्लम कॉज करती हैं, क्यों? क्योंकि जब हम डायूरेटिक्स देते हैं तो डायूरेटिक्स इस स्टेप को रोक देती है, यानी कि जितना भी यूरिक एसिड है वो जमा होना शुरू हो जाएगा, वो यूरिन में नहीं जाएगा, वो ट्यूबुलर सिक्रीशंस के ज़रिए जो जाना चाहिए था वो यूरिन में नहीं जा रहा। तो डायूरेटिक्स देने की वजह से या लो डोज एस्प्रिन देने की वजह से जो कि सैलिसाइलेट है, ये यूरिक एसिड को बढ़ा देंगी, यानी कि आपने सुना होगा कि डायूरेटिक्स देने से gout attack इंक्रीज़ हो गया। इसके अलावा जो चीज़ें ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन को रोकती हैं, यानी कि वो प्लाज्मा में ड्रग को जाने से, प्लाज्मा में सॉरी यूरिक एसिड को जाने से रोक रही हैं, इसका मतलब ये है कि वो यूरिन में एक्सक्रीशन ज़्यादा करवा रही हैं यूरिक एसिड की। वो ड्रग्स हैं प्रोबेनिसिड या हाई डोज में एस्प्रिन। तो प्रोबेनिसिड देने से या हाई डोजेज एस्प्रिन देने से gout का पेशेंट अच्छा फील करेगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था इसके इस जो ये डायग्राम इन्होंने दिया, टेबल सा एक दिया इसके पीछे। लेकिन अब हम देखेंगे कि इंडिविजुअल ड्रग्स कैसे काम करती हैं। हमारे पास दो तरह की ड्रग्स हैं, एक प्रिवेंटिव में आती हैं और दूसरी एक्यूट अटैक के लिए यूज़ होती हैं। Preventive drugs chronic gout drugs भी कहलाती हैं। इसमें सबसे पहले बात करें तो प्रोबेनिसिड है, यानी कि जो ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन को रोक रही थी, तो ये रीअब्जॉर्प्शन को रोकती हैं, यानी कि इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये प्लाज्मा में जाने से रोक रही हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि कहाँ पर रोक रही हैं, पीसीटी में। तीसरे नंबर पे एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पेनिसिलिन पे भी इनका एक फंक्शन होता है, यानी कि जब हम प्रोबेनिसिड देंगे तो पेनिसिलिन की सिक्रीशन नहीं होगी, यानी कि पेनिसिलिन सिक्रीट नहीं होगी तो बॉडी में एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगी और पेनिसिलिन का की अमाउंट ज़्यादा देर तक बॉडी में रहेगी। लेकिन एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि जब प्रोबेनिसिड देते हैं तो यूरिक एसिड इस जगह से बहुत ज़्यादा देर तक गुजरता रहता है, यूरिन में जाता रहता है, तो एक्यूमुलेट भी होता है, और जब एक्यूमुलेट होगा तो वहाँ पर कैलकुलाई बनेंगे, यानी कि स्टोन बनना शुरू हो जाएंगे। दूसरे नंबर पे जो हमारे पास ड्रग है वो एलोप्यूरिनोल है। एलोप्यूरिनोल को अगर हम देखें तो एलोप्यूरिनोल काम कर रही है इस लेवल पे, ज़ैंथिन ऑक्सीडेज के लेवल पे। ज़ैंथिन ज़ैंथिन ऑक्सीडेज को रोकने का मतलब ये है कि हाइपोज़ैंथिन से ज़ैंथिन का रोकना और ज़ैंथिन से यूरिक एसिड का ना बनने देना। तो यही बात वो यहाँ पर कर रहा है, ज़ैंथिन ऑक्सीडेज इनहिबिटर से हाइपोज़ैंथिन और ज़ैंथिन से यूरेट नहीं बनेगा, सॉरी हाइपोज़ैंथिन से ज़ैंथिन और ज़ैंथिन से यूरेट नहीं बनेगा। अब इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन ये है कि हम ये देंगे क्यों। असल में होता क्या है कि जब सेल्स बनते हैं तो सेल्स मरेंगे भी, यानी कि जब वो मरेंगे तो उनमें से प्रोटीन निकलेंगे, ये प्रोटीन निकलकर प्योरीन्स की हालत में चेंज होंगे, ये purines hypoxanthine, xanthine, uric acid और फिर यूरिन में जाना शुरू हो जाएंगे। तो जितना सेल बनना उतना सेल टर्न ओवर, उतना ही ये सिलसिला ज़्यादा चलेगा। तो यही एक बीमारी है जिस तरह फॉर एग्जांपल लिम्फोमा और ल्यूकीमिया, ये दोनों ब्लड कैंसर्स हैं। तो इसमें ब्लड सेल जो हैं, वाइट ब्लड सेल जो हैं, वो उनकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और उसके बाद जितने ज़्यादा बढ़ेंगे उसका टर्नओवर भी ज़्यादा होगा, तो ट्यूमर लाइसिस होगा। जब लाइसिस होगा तो यूरेट नेफ्रोपैथी होगी। नेफ्रोपैथी इसलिए क्योंकि यूरिक एसिड अब जो है वो नेफ्रॉन में जमा होना शुरू हो जाएगा, तो नेफ्रोपैथी भी होगी।
इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो इस टेबल में दिखाई गई है, जो मैं अभी आपके सामने खोल रहा हूँ। ये टेबल अगर आप गौर से देखें तो इसमें हमारे पास सिक्स मार्केप्टोप्यूरिन का मेटाबॉलिज्म है। अब होता क्या है कि हमारे पास अगर for example let me remove this first, फिर उसके बाद इस पर डिस्कशन करते हैं कि है क्या ये। ओके, तो हमारे पास एक ड्रग है, कैंसर ड्रग, जिसका नाम है सिक्स मार्केप्टोप्यूरिन। ये ड्रग कैसे फंक्शन करती है कि ये सेल के अंदर साइटोटॉक्सिक मेटाबोलाइट्स बनाती है। वो तमाम के तमाम सेल्स जो कि इसे अपने अंदर ले जाते हैं, वहाँ पर जाकर रैपिडली ग्रोइंग सेल यानी कि ट्यूमर सेल जो होते हैं वो वहाँ ये यहाँ जा वहाँ जाके एक्टिव एक्टिव होती है, यानी कि अपनी एक्टिव मेटाबोलाइट्स में कन्वर्ट होती है, और उसके बाद वो साइटोटॉक्सिक मेटाबोलाइट्स जो हैं वो कैंसर सेल्स को, ट्यूमर सेल्स को मार देते हैं। इसी तरह ये सिक्स मार्केप्टोप्यूरिन जो है ये इनएक्टिव मेटाबोलाइट्स में भी चेंज हो सकती है, यानी कि वो काम नहीं करेगी अगर ये इनएक्टिव में चेंज होगी। अब एक्टिव करने के लिए हमें एक एंजाइम की ज़रूरत है जिसका नाम है एच जी पी आर टी, और इनएक्टिव करने वाले एंजाइम का नाम है T P M T. H G P R T यहाँ पर लिखा हुआ है हाइपोज़ैंथीन ग्वानिन फॉस्फोराइबोसाइल ट्रांसफरेज, और टी पी एम टी का मतलब है थायोप्यूरिन मिथाइल ट्रांसफरेज, ये दूसरा एंजाइम है। टी पी एम टी के काम करने के लिए हमें एक और एंजाइम की ज़रूरत होती है जिसका नाम है ज़ैंथीन ऑक्सीडेज। ये वही ज़ैंथीन ऑक्सीडेज है जो यूरेट फॉर्मेशन में काम आ रहा था, और इस पे ड्रग काम कौन सी कर रही थी? एलोप्यूरिनोल। ये एलोप्यूरिनोल जैसे ही ज़ैंथीन ऑक्सीडेज को रोक देगी तो टी पी एम टी जो पाथवे है वो नहीं चलेगा। इसका मतलब इनएक्टिव मेटाबोलाइट्स नहीं बनेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि तमाम की तमाम सिक्स एम पी इस डायरेक्शन में जाते हुए एक्टिव मेटाबोलाइट्स बनाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि एलोप्यूरिनोल के देने से हम मदद कर रहे हैं कैंसर सेल्स को मारने के लिए, बिकॉज अब तमाम की तमाम सिक्स एम पी एक्टिव मेटाबोलाइट्स में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बिकॉज इस तरह ये ड्रग काम करके हमें डबल फ़ायदा दे रही है कि हमारे कैंसर सेल भी इससे मर सकते हैं। अब वापस आते हैं उसी पाथवे की तरफ। ओके, तो यहाँ पे वो यही बात मेंशन कर रहा है। अब अगली ड्रग की तरफ अगर हम आएँ तो उसमें हमारे पास एक और मेडिकेशन है जिसका नाम है पेग्लोटिकेस। पेग्लोटिकेस एक रिकॉम्बिनेंट ड्रग है, न्यू टेक्नोलॉजी है। Uricase catalysing uric acid to allantoin. अब यहाँ पर हमारे पास जो यूरिक एसिड है हम इसे निकालने के लिए यूरिन में भेज देते हैं, लेकिन ये इस कदर सॉल्युबल नहीं होता जितना इसे होना चाहिए। तो साइंटिस्ट ने सोचा कि क्यों ना इसे इतना वाटर सॉल्युबल कर लें कि जैसे ही यूरिक एसिड बने ये किसी और हालत में चेंज हो और वो हालत फटाफट जो है वो यूरिन में निकल जाए। तो उस हालत को एलेंटॉइन का नाम दिया गया। तो यानी कि एलेंटॉइन एक ऐसी चीज़ है जो कि ये वाटर सॉल्युबल ज़्यादा होती है और यूरिन में जल्दी से एक्सक्रीट हो जाती है। तो बेसिकली पेग्लोटिकेस इस पाथवे पे काम करता है। फिर उसके बाद फिबॉक्सोस्टेट, सेम थिंग, वो भी ज़ैंथिन ऑक्सीडेज पे काम कर रहा है, तो सेम एज एलोप्यूरिनॉल। अब अगर आ जाए हम, लेट मी रिमूव दिस, और फिर हम आगे चलते हैं अगले राउंड की तरफ। अब हमारे पास आ गई एक्यूट ड्रग्स। एक्यूट ड्रग्स जो हैं और क्रॉनिक में बहुत फ़र्क है। हम एक्यूट ड्रग्स जो हैं वो यानी कि क्रॉनिक ड्रग्स एक्यूट अटैक में नहीं दे सकते। इसका मतलब ये है कि अगर एक आदमी रात को सोया है, सुबह उसके जो टो में दर्द शुरू हुआ और उसे पता चला उसे gout है, तो हम उसमें एक्यूट ड्रग्स देंगे, ना कि क्रॉनिक ड्रग्स, क्योंकि क्रॉनिक ड्रग्स प्रिवेंटिव हैं और एक्यूट ड्रग्स जो हैं उसे पेन को और इन्फ्लेमेशन को कम करती हैं। सबसे पहले जो हमारे पास ड्रग है उसका नाम है NSAIDs। NSAIDs basically non steroidal anti inflammatory drugs हैं। इसमें हम कोई भी एनएसएड दे सकते हैं, लेकिन सैलिसाइलेट देने से घबराते हैं, बिकॉज हमें पता है सैलिसाइलेट यानी एस्प्रिन का दो इफ़ेक्ट्स होते हैं। लो डोज में ये gout attack को बढ़ा सकती है, तो इस वजह से हम कॉशन के साथ ये यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि ये यूरिक एसिड की एक्सक्रीशन में खलल डालती है और पार्टिकुलरली एट लो डोजेस, जिस तरह मैंने बताया, लेकिन हाई डोजेस में इसका इफेक्ट नहीं होता। दूसरे नंबर पे हम देते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। अब इसको समझने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स करते क्या हैं। असल में ये जॉइंट स्पेस अगर हम देखें और यहाँ पर अगर फॉर एग्जांपल यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स जमा होना शुरू हो गए हैं, दे लुक लाइक नीडल्स और जिस तरह कोई छुरा मार रहा है, और ये बहुत पेनफुल होते हैं और पेन की वजह से यहाँ पर इन्फ्लेमेशन कॉज करते हैं, यानी कि जब डैमेज करेंगे तो इन्फ्लेमेशन कॉज होगी और पेन होगा। तो उसके लिए ही हमने एनसेड यानी non steroidal anti inflammatory drugs दिए थे। और अगर हम ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स दें तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स फंक्शन क्या करेंगे कि ये कॉक्स और लॉक्स पाथवे दोनों को बंद कर देंगे। तो हमारे पास प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ल्यूकोट्राइन्स ये सब कुछ नहीं आएंगे तो पेन रिजॉल्व होगा, कम होगा, इन्फ्लेमेशन कम होगा। तो इसी तरह हम ओरली दे सकते हैं या इंजेक्शन की सूरत में हम जॉइंट स्पेस के अंदर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स एंटर करवा कर लोकली इन्फ्लेमेशन को कम कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर हम पारेंटरल भी दे सकते हैं। तो ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड का फंक्शन था कि हम किस तरह से ग्लूकोकॉर्टिकॉइड से भी इस बीमारी को टैकल डाउन कर सकते हैं। अब अगर बात करें हम कोल्चिसिन की, तो कोल्चिसिन ये बहुत इंपॉर्टेंट इसका मैकेनिज्म है, बिकॉज कोल्चिसिन क्या करता है कि इससे जाने से पहले हम देखते हैं कि होगा क्या। फॉर एग्जांपल अगर ये एक ब्लड वेसल है और यहाँ पर इन्फ्लेमेशन जारी है और यहाँ से न्यूट्रोफिल्स ने इन्फ्लेमेशन की तरफ जाना है, बिकॉज ल्यूकोट्राइन्स बी फोर इसे जाकर बताएंगे कि यहाँ पर इन्फ्लेमेशन हो रही है। तो इसको गुजरने के लिए इस नैरो स्पेस में से अपनी हालत चेंज करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रावेसेशन करनी पड़ेगी, तभी ये इस जगह से गुजर के यहाँ पर आएगा और इन्फ्लेमेशन कॉज करेगा।
और हर सेल का एक साइटोस्केलेटन होता है और साइटोस्केलेटन में माइक्रोट्यूब्यूल्स एक अहम किरदार अदा करते हैं। छोटे छोटे ट्यूब्यूल्स होते हैं जो कि उसको मदद करते हैं उसका साइटोस्केलेटन बनाने में। अब अगर इसी की डिटेल में जाएं तो होगा क्या कि अगर हम इस सेल में से इसका जो साइटोस्केलेटन है उसमें ऐसी हालत चेंज कर दें कि वो काबिल ही ना रहे कि वो इस नैरो स्पेस में से गुजर सके नीचे की तरफ, तो क्या होगा कि वो न्यूट्रोफिल्स या वो सेल्स यहाँ पर नीचे आ ही नहीं सकेंगे जब उन्हें बुलाया जाएगा, यानी कि न्यूट्रोफिल कीमोटैक्सिस में वो नहीं आ सकेंगे। और जब आ नहीं सकेंगे तो अपने आप को डीग्रेनुलेट कर नहीं सकेंगे, यानी कि उसमें से ग्रेनुलेशन निकलेंगी नहीं, उसके पॉइंट, उसके जो ऐसे ज़र्रात हैं अंदर जो कि उसे न्यूट्रो न्यूट्रोफिल्स में से ऐसे ज़र्रात निकलते हैं जो कि वहाँ पर इन्फ्लेमेशन कॉज करने के आ, का काम करते हैं, वो निकल नहीं सकेंगे। तो यहाँ पर इन्फ्लेमेशन कम होना शुरू हो जाएगी, यानी कि इन्फ्लेमेशन नहीं होगी। तो यही मद्देनज़र रखते हुए अब हम टेक्स्ट की तरफ आते हैं कि उसने बयान क्या किया, क्या किया इसमें। तो अब देखें कि वो कहता है कि कोल्चिसिन क्या करता है, बाइंड करता है और स्टेबलाइज करता है ट्यूबुलिन को टू इनहिबिट माइक्रोट्यूब्यूल पॉलीमराइजेशन। तो माइक्रोट्यूब्यूल को की पॉलीमराइजेशन नहीं होने देता। तो उससे क्या होगा कि जैसे ही वो उसकी पॉलीमराइजेशन नहीं होगी तो वो नैरो स्पेस के अंदर से यहाँ से इस तरह गुजर नहीं सकेंगे। तो जब नहीं गुजर सकेंगे तो क्या होगा, न्यूट्रोफिल कीमोटैक्सिस नहीं हो पाएगा और डीग्रेनुलेशन भी नहीं हो पाएगी। इसीलिए इसे हम एक्यूट अटैक में और प्रोफाइलैक्टिक वैल्यूज़ के लिए भी यूज़ करते हैं, यानी अगर हमें लगे कि किसी बंदे को gout attack होने वाला है तो उसमें भी हम ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसके साइड इफ़ेक्ट्स में जीआई और न्यूरोमायोपैथिक साइड इफ़ेक्ट्स भी मौजूद हैं। तो इसमें फिर से हम इसे रिवाइज़ कर लें कि हमारे पास यूरिक एसिड को हमने कम करना है, उसके लिए कई मेडिकेशंस हैं जिसमें ज़ैंथीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर हैं। हमारे पास ये दवाइयाँ जो हैं ये ख़तरनाक हैं क्योंकि ये बढ़ाती हैं, और इसके अलावा जो ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन है ये भी कम, ये कम करती हैं। इसमें टेबल में एक Medicine यूज़ नहीं दिखाई गई, वो पेगलिटो केस पेगलोटिकेस है जो कि इसे एलेंटोइन में कन्वर्ट करके मोर सॉल्युबल प्रोडक्ट में चेंज करके कर देती है। इसमें एक मेन ड्रग जो है वो कोल्चिसिन है जो कि प्रोफाइलैक्टिक और एक्यूट अटैक दोनों के लिए यूज़ होती है। और बाकी यहाँ पर जो है प्रोबेनेसिड, एलोप्यूरिनोल, पेग्लोटिकेस और फेबुक्सोस्टेट ये सारी प्रिवेंटिव ड्रग हैं, जबकि एनसेड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड और कोल्चिसिन एक्यूट gout.